नमस्ते दोस्तों, मैं अनीता और मेरे किचन में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बच्चों की पसंदीदा choco pie की रेसिपी, जिसे आप घर में आसानी से बनाकर तैयार कर सकते हैं। आप चाहें तो इसे बच्चों के लिए बर्थडे पार्टी के स्टाइल में भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो ज़रूर से ट्राई करिएगा, बच्चे बहुत ही ज़्यादा खुश होने वाले हैं। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो ट्राई करें, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें। बनाना शुरू करते हैं choco pie. इसके लिए मैंने मारी डाइजेस्टिव बिस्किट लिया है। तो आप चाहें तो इसे केक को भी सर्कल में कट करके बना सकते हैं, या फिर आप इसको ब्रेड की स्लाइस को कटोरी या ग्लास की मदद से कट करके सर्कल में बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमें तीन तीन बिस्किट का सेट बनाकर तैयार करना है इस तरीके। तो यहाँ पे मैंने सारे बिस्किट के इस तरीके से तीन तीन का सेट बना लिया है। अगर आप ब्रेड ले रहे हैं तो उसको सर्कल में तीन का सेट बनाकर तैयार कर लें। उसके बाद यहाँ पे मैंने छः बड़े चम्मच मिल्क पाउडर लिया है। तो ये मेरे पास घर का बना हुआ कंडेंस मिल्क है। अगर आपके पास कंडेंस मिल्क नहीं है तो आप घर की मलाई जो दूध में होती है या फिर दूध और पीसी हुई चीनी ले लें। तब इसमें हम थोड़ा थोड़ा ऐड करेंगे और इसको मिक्स करेंगे मिल्क पाउडर में। एक साथ हमें बिल्कुल भी मिक्स नहीं करना है। अगर आप दूध और मलाई ले रहे हैं और पीसी हुई चीनी ले रहे हैं तो दूध और मलाई को बिल्कुल थोड़ा थोड़ा ऐड करें, एक साथ बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है। इसमें हमें थोड़ा थोड़ा ऐड करके इसका एक थिक पेस्ट बनाकर तैयार करना है। तो बस आप देख सकते हैं मैंने इसमें थोड़ा थोड़ा करके कंडेंस मिल्क ऐड किया और इस तरीके का एक थिक पेस्ट बनाकर तैयार कर लिया। सारे प्रोसेस में मेरे पास एक बाउल कंडेंस मिल्क था, वो इस्तेमाल हो चुका है। अब यहाँ पे एक स्लाइस बिस्किट की लेंगे। अगर आप ब्रेड ले रहे हैं तो इसी तरीके से सर्कल में कट कर लें और ब्रेड के ऊपर या बिस्किट के ऊपर इस तरीके से, या आप केक ले रहे हैं तो उसके ऊपर भी इस मिल्क पाउडर के पेस्ट को हम स्प्रेड करेंगे अच्छे से। तो स्पून या नाइफ़ की मदद से इसको अच्छे से चारों तरफ फैला दें। तो ध्यान रखें कि दूध, मलाई, कंडेंस मिल्क जो भी आप इस्तेमाल कर रहे हैं उसको थोड़ा थोड़ा ऐड करिएगा, एक साथ बिल्कुल भी ऐड नहीं करिएगा, वरना जो पेस्ट है ना वो बिल्कुल लिक्विड ही हो जाएगा। इस तरीके का हमें बिल्कुल गाढ़ा पेस्ट चाहिए। तो एक स्लाइस के ऊपर मैंने स्प्रेड कर दिया है। अब दूसरी स्लाइस बिस्किट रखने के बाद उसके ऊपर भी हम थोड़ा सा पेस्ट को इस तरीके से स्प्रेड कर देंगे और तीसरी स्लाइस बिस्किट की हम इसके ऊपर रख देंगे और इसको हल्के हल्के हाथों से हम प्रेस करेंगे ताकि जो भी पेस्ट है अंदर का वो चारों तरफ एक जैसा फैल जाए। तो बस हल्के हल्के हाथों से आप इस तरीके से दबाएंगे ना तो अंदर जो हमने स्टफिंग डाली है ना वो चारों तरफ अच्छे से इस तरीके से फैल जाएगी। तो मैंने यहाँ पे सारे बिस्किट्स को तैयार कर लिया। ये मैंने डार्क कंपाउंड चॉकलेट लिया है, इसको हम छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। अब इसे डबल बॉयलर की मदद से हम मेल्ट करेंगे। तो एक बर्तन में मैंने उबलता हुआ पानी ले लिया है और उसके ऊपर मैंने चॉकलेट का बाउल रख दिया है। जब तक हमारी चॉकलेट मेल्ट हो रही है, एक कटोरी में मैंने एक छोटी चम्मच कॉफ़ी पाउडर लिया है और उसमें गर्म पानी डालकर उसको भी मिक्स कर लिया। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं चॉकलेट हमारे बिल्कुल अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। चॉकलेट में डिप करने से पहले बिस्किट के पोर्शन को इस तरीके से हाथों में आप कर देंगे तो जो भी स्टफिंग है वो बिल्कुल एक जैसी अंदर की तरफ हो जाएगी। उसके बाद जो बाउल में मैंने कॉफ़ी पाउडर और पानी मिलाकर रखा है ना, उसको इसमें डाल देंगे। तो इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है और साथ ही एक बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है। अगर आप कॉफ़ी का स्ट्रॉन्ग फ्लेवर नहीं पसंद करते तो आप इसकी जगह पे दूध का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक एक चम्मच दूध हर बिस्किट के ऊपर हमें इस तरीके से डाल देना है, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है वरना बिस्किट सॉगी हो जाएगी। उसके बाद हम एक एक बिस्किट का सेट उठाएंगे और इसको इस तरीके से चॉकलेट में डिप करेंगे। डिप करने के बाद इसको हम, मैंने ओ एच पी सीट लिया है जो बच्चों के फाइल फोल्डर जिससे तैयार होते हैं, तो आप बटर पेपर भी ले सकते हैं। और उसके बाद जो हमने बिस्किट की कोटिंग करी है चॉकलेट से, इसके ऊपर हम रखते चले जाएंगे। तो यहाँ पे बटर पेपर या ओ एच पी शीट का इस्तेमाल करना है। तो जो भी हमने बिस्किट तैयार किया है बस उसे उठाना है, चॉकलेट में डिप करना है और इस ओ एच पी शीट या बटर पेपर के ऊपर हमें रखते चले जाना है। आप चाहें तो इसको पार्टी स्टाइल भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पे थोड़े से गोल्डन बॉल्स और कुछ कुछ स्प्रिंकलर से मैं इसको इस तरीके से गार्निशिंग कर दूंगी। और इन सबको पाँच से दस मिनट के लिए हम फ्रिज में रखेंगे। फ्रीजर में इसको बिल्कुल भी नहीं रखना, वरना इसका चॉकलेट का ऊपर का कलर बिल्कुल चेंज हो जाएगा। तो दस मिनट के बाद मैं आपको दिखा रही हूँ, ये लीजिए बिल्कुल तैयार है, मार्केट से भी बेहतर बनी हुई हमारी होममेड choco pie. प्लेन बनाएं, पार्टी स्टाइल में बनाएं या फिर आप इसे केक, बिस्किट या ब्रेड से बनाएं, ज़रूर से बनाकर ट्राई करें, बच्चे बहुत ज़्यादा पसंद करने वाले हैं। तो आपको मैं कट करके दिखाती हूँ, बिल्कुल परफेक्ट ये मार्केट से बेहतर बनकर तैयार होती है घर पे। ज़रूर से ट्राई करें। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें। जल्दी मिलती हूँ अगले रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय।